तो अभी लास्ट वीडियो में आपने देखा कि किस तरह से स्टैंड बाय 3.5 वोल्ट फ्लो होते हैं, ठीक है। इसके आगे हम अब मदरबोर्ड की तरफ जाएंगे और सभी चीज़ें समझेंगे कि क्या होता है मदरबोर्ड में। मदरबोर्ड डिस्कस कर रहे हैं और मदरबोर्ड में भी मेनली प्रोसेसर, ओके। अब LG का जिसका मैं ब्लॉक डायग्राम अभी बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, LG पे से ही बता रहा हूँ। तो उसमें दो प्रोसेसर होती है, एक तो मिनी प्रोसेसर, उसका काम है power on, tick on on, backlight on, ये सभी को पैदा करना, ठीक है। और एक मेन प्रोसेसर जिसका काम है इनपुट सिग्नल जो भी आएगा, जो हम HDMI से इनपुट देते हैं, EV से इनपुट देते हैं, उन सभी इनपुट को as per the flash IC उसे प्रोसेस करना। मतलब फ्लैश IC में जैसी उसकी प्रोग्रामिंग की रिक्वायरमेंट दी गई, भाई हमारे पैनल जो लगी हुई है 19 20 10 80 है, इसका आउटपुट इतना निकलना है, ठीक है, तो LVDS output निकलता है उसी प्रकार से उस प्रोसेसर से। अब जिसमें हम बात कर रहे हैं उसमें एक ही आउटपुट निकल रहा है ना फुल HD का, और जबकि 120 हर्ट्ज पैनल है वो, तो उसमें एक और IC होती है जो कन्वर्ट करती है 60 हर्ट्ज टू 120 हर्ट्ज, ठीक है। तो ये मदरबोर्ड में ये सब कुछ है। तो हम पहले मिनी प्रोसेसर ले लेते हैं। मिनी प्रोसेसर में क्या क्या है?
सर अपन पहले CRT का
माइक्रो प्रोसेसर, लेकिन मिनी, इसका काम LVDS signal को प्रोसेस करना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। इसका काम सिर्फ power on voltage, backlight on, adjust, ये जितनी भी आइटम है ना कंट्रोल वाले, वो सब प्रोड्यूस करना इसका काम। लेकिन ये खुद से तो नहीं चल पाएगी, इसको सप्लाई की ज़रूरत होगी। तो ये वही 3.5 वोल्ट सप्लाई है जो पावर सप्लाई से स्टैंड बाय में प्रोड्यूस हो गई, ठीक है।
पावर सप्लाई।
अभी इसमें क्रिस्टल है दो, 10 मेगाहर्ट्ज़ का एक है और एक है 32 किलो हर्ट्ज का पतला वाला कैप्सूल टाइप, ठीक है। इसका प्रोसेसर को काम करने के लिए उसको ऑसिलेशन चाहिए, ठीक है। जब फ्रीक्वेंसी होगी तभी वो काम करेगा। हर एक चीज़ फ्रीक्वेंसी पे काम करती है प्रोसेसर में, तो डिपेंड्स ऑन this ये काम करेगा या नहीं करेगा, ये डिपेंड्स ऑन this, ये वोल्टेज आएगा तभी सब कुछ काम करेगा। अभी देखो इसमें power on voltage, backlight on, dimming, ठीक है, डिमिंग वोल्टेज। डिमिंग मीन्स क्या है? बैकलाइट होती है जो, बैकलाइट का ब्राइटनेस कंट्रोल।
कंट्रोल।
ठीक है, बैकलाइट का सिर्फ, इसका वीडियो से कंट्रोल से कोई लेना देना नहीं, वीडियो सिग्नल के ब्राइटनेस से, ये सिर्फ बैकलाइट का ब्राइटनेस कंट्रोल है। चालू है ना, जो बोल रहा हूँ तो चालू है ना, ठीक है। तो बैकलाइट कंट्रोल का काम है इसका। और एक कंट्रोल होता है ग्लोबल डिमिंग। ये ग्लोबल डिमिंग होता है, वो डिमिंग वोल्टेज ये है जो हमेशा इसकी एक मिनिमम वैल्यू पे रहेगा, ताकि अगर जो यूज़र मेनू से वो बैकलाइट कंट्रोल को ज़ीरो भी कर दिया जाए तो हल्की सी display दिखाई दे, ताकि हम उसे वापस से ठीक कर पाए। वरना अगर जो एक ही डिमिंग होता तो वो ज़ीरो करने पर पूरा ब्लैक हो जाता तो display गायब हो जाती।
दिखती नहीं।
अब जब display ही गायब हो जाती तो वापस आप कैसे लेके आते उसको बाहर, ठीक है।
हाँ, नहीं ला पाते।
तो उसके लिए ग्लोबल डिमिंग, ओके। तो ये डिमिंग वोल्टेज यहाँ से निकल कर पावर सप्लाई की तरफ जाता है, ठीक है। फिर पावर सप्लाई में जाने के बाद देखो ये पावर सप्लाई वापस आ गया, ये मदरबोर्ड के अंदर है, ठीक है। वन पोर्शन ऑफ मदरबोर्ड, मतलब ये कोई पूरा सर्किट नहीं है, इससे कोई पिक्चर नहीं बन रही है, और एक प्रोसेसर है जो पिक्चर बनाने का काम कर रहा है, ओके।
हम्म।
इससे सिर्फ कंट्रोल सिग्नल प्रोसेस होता है बस, इसका काम मिनी प्रोसेसर का यही है। अब ये सभी वोल्टेज इसमें जाते हैं, ठीक है। पावर सप्लाई से एकमात्र वोल्टेज जो इनपुट होता है वो ये है 3.5 वोल्ट इसमें, ठीक है।
हम्म।
अब ये होने के बाद यहाँ से वोल्टेज प्रोड्यूस होता है 12 वोल्ट। अब वो 12 वोल्ट कैसे बनता है, उसकी एक पावर सप्लाई, वो रिले से, रिले ऑन ऑफ। एक्चुअली ये पावर ऑन को हम एक और चीज़ बोल सकते हैं, रिले ऑन,
हम्म।
ठीक है। रिले को ऑन करता है तो उसका जो ब्रिज रेक्टिफायर है जो सेकंड पावर सप्लाई का, उसको सप्लाई तभी मिलती है जब रिले ऑन होता है।
ऑन।
तो ब्रिज रेक्टिफायर को इनपुट में एसी सप्लाई मिलती है बीच वाली दो टर्मिनल पे, और साइड वाली दो terminal right positive and left negative से डीसी वोल्ट रेक्टिफाई होता है, एसी से डीसी बनता है 230 का।
12।
पावर सप्लाई के अंदर मेन एरिया है वो, जहाँ पर दो 230 वोल्ट इनपुट है।
एरिया।
एक तो ऑलरेडी 3.5 के लिए हमने यूज़ कर लिया, एक इनपुट है जो रिले के थ्रू न्यूट्रल डायरेक्ट आ रहा है और लाइव रिले के थ्रू ऑन ऑफ होके ब्रिज रेक्टिफायर तक पहुंच रहा है।
नहीं समझ में आया?
ब्रिज रेक्टिफायर वो फीडबैक आईसी।
ठीक ऐसे अलग हो गया।
अच्छा, बहुत बेसिक नॉलेज की कमी है। देखो मैंने क्या कहा था, सभी जितने भी टेक्नीशियंस हैं जो CRT TV के फील्ड में थे, उनको ज़्यादातर लोगों को बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के नॉलेज का 10 to 20% मालूम है, 80% नहीं मालूम है, जिसकी वजह से LED TV में पूरी तरह से वो छा नहीं पाए। अब हम इसके बाद ना ये पावर सप्लाई वापस लाना पड़ेगा अंदर, सेकंड पावर सप्लाई, ठीक है। फर्स्ट पावर सप्लाई तो ये 3.5 बन गया, ये फर्स्ट पावर सप्लाई है।
बन गया।
सेकंड पावर सप्लाई वो पावर सप्लाई है जो ये 3.5 आने के बाद, ये काम करने के बाद दूसरा रिले ऑन होने के बाद की सप्लाई, ठीक है।